पैर बच्चों चली आए हम लोग फिर से पढ़ते हैं क्लास तेंथ के साइन्स सब्जेक्ट को जैसा कि पैर बच्चों हम लोग पिछले दें दरपन सुत्र से रिलेटेड कुछ प्राब्लम को किये थे पहला की दरपन सुत्र क्या होता है इसको हम लोग प्रूफ भी किये इससे रिलेटेड कुछ कोश्टन को भी किये चली आए आगे आते हैं और प्रकास के परवर्तन और अपवर्तन के चेप्टर में आवर्धन के बारे में जानते हैं तो टॉपिक लिया जाए प्यरमेच्चो आवर्धन कहते हैं उसको हम लूग जारा समझते हैं प्यरमेच्चो आवर्धन को सिखरे के लिए कुछ हमें चीजों का जानकारी होना चाहिए जैसे आवर्धन का मतलब होता है उचाई अब हम लोग जितना भी परकास के परवर्तन में पढ़े हैं तो वहां पे यही कि हमेशा वस्तू को बाईयों रखा जाता है और दूसरी बात कि जो वस्तू का साइज होता है वो परतिविम से बड़ा या छोटा हो सकता है जैसे मान लिया कि एक वस्तू है अब इसका अगर परतिविम हमें छोटा देखना होगा तो आप उतल दर्पन का इस्तेमाल किजिएगा अगर इस वस्तू का परतिविम हमें बड़ा देखना होगा तो आप त्यारे छात्रों और उतल दर्पन का परियोग करेंगे अगर इस वस्तू का परतिविंब बराबर देखना होगा तो आप शमतल दर्पन का परयोग करेंगे तो प्यारे बच्चों आवर्धन का मतलब क्या हुआ? आवर्धन का मतलब ये हुआ कि वो दो चीजों में संबंद बताता है एक वस्तू के उचाई में और एक परतिविंब के उचाई में क्योंकि हर एक वस्तू का कुछ न कुछ परतिविंब जरूर बनता है चाहे भले न वो छोटा हो या फिर वस्तू से बढ़ा हो या फिर वस्तू के बराबर ही क्यों न हो लेकिन प्यारे बच्चों हमें कोई भी वस्तु है उसका परतिबिम बनना अतियावस्यक है या फिर छोटा हो बड़ा हो या फिर बराबर हो तो चली आईए हम लोग सिखते हैं आवर्धन को तो आवर्धन में हम लोग फस्ट आरो देंगे लिखेंगे परतिबिम के उँचाई तथा वस्तु के उँचाई के अनुपात को आवर्धन कहा जाता है नेक्स्ट आरो देंगे दूसरा आरो लिखेंगे इसे एम से सुचित किया जाता है इसे एम, एम का मतलब छोटा एम मतलब जहां भी आवर्धन होगा प्यार बैच्चों उसको एम से सुचित कर रहा है तो इसे एम से सुचित किया जाता है प्यार बैच्चों समझते हैं हाँ पे सबसे पहले आपको उसके नीचे लिख रहा है माना क्या मान रहे है है कि प्रतीबिम्ब क्यू उचाई प्रतीबिम्ब क्यू उचाई प्यारे बचरो H डैस है ह सका मतलब क्या हुआ और अगरमान रहे हैं वस्तु क्यू यहां सा ist को हम लोग फिलाल एच माने हुए पैरे बच्चों आवर्धन में जो लिया जाता है वो परतिविंब को उचाई लिया जाता है और वस्तु क्यों चाई लिया जाता है चुकि आवर्धन का फर्मूला ये बताता है कि परतिबिम्ब की उचाई और वस्तु की उचाई के अनुपात को ही हम लोग बोलते हैं आवर्धन तो चलिए अब हम लोग चुकि आवर्धन का फर्मूला क्या जानते हैं तो आवर्धन इजिक वल्डू परतिबिम्ब का उचाई है परतिबिम्ब की उचाई बता वस्तु की उचाई प्यार बच्चों आवर्धन का मतलब क्या समझते हैं हम लोग आवर्धन को एम से सुचित किया जाता है तो एम बराबर परतिबिम्ब की उचाई को एच डैस से तो एच डैस बटा एच तो प्यार बच्चों ये फर्मूला होता है आवर्धन का अनुपात का मतलब होता है भागा डिवाइडेड यानि कि परतिबिम्ब का उचाई और वस्तु के उचाई के अनुपात को देंगे ये एरू आवर्धन में ही अभी अनुप पड़ रहें नेक्स्ट एरू देंगे लिखेंगे आवर्धन को आवर्धन को परतिबिम्ब दूरी परतिबिम्ब दूरी तथा वस्तु दूरी से भी सुचित किया जाता है वस्तु दूरी से भी सुचित किया जाता है प्यारे बच्चों हम लोग जड़सा इसके नीचे कुछ बात लिखें हैं उसको हम लोग समझते हैं जैसे मान दिया कि कोई भी दरपन है और उस दरपन जैसे की मान दिया एक ओतल दरपन है और इस ओतल धर्पन में एक मुख्य हर्च जहां पे बी है यहां पे प्यार बच्चो एक वस्तु रखा गया है जिसका नाम एबी है अब इस एबी से एक समानतर किर्णों को गुजारते हैं तो हम लोगों को फोकस से होकर गुजरता है और जैसे ही इसको सेंटर से गुजारा जाता है तो अपने रास्ते पर लौट जाता है तो इस तरीके से हम लोग को जो यहां इमेज बनता है वो मान लिया एडेस बीडेस इमेज बन रहा है ठीक है प्यारे बच्चो यहां पर हम लोग बात करें तो एबी एक वस्तु है यहां एबी क्या है एक वस्तु है और एड एक प्रतिविंब है, ठीक है, अब A-B-डेस एक प्रतिविंब है, और AB एक वस्तु है, ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि कोई भी दूरियां हमेशा ध्रूर से मापा जाता है, इसलिए प्यारे बच्चों, जब हम लोग AB एक वस्तु है, तो P से लेकर A तक की दूरी, दूरी कहलाएगा और P से लेकर A-S तक परतिबिंड की दूरी कहलाएगा लेकिन प्यारे बच्चों हम लोगों को वस्तू दूरी यानि कि PA PA किसे सुचित होगा तो PA एक वस्तू दूरी है तो उसको U से सुचित करेंगे और P A-S परतिबिंड है तो परतिबिंड दूरी को भी सुचित किया जाता है लेकिन प्यारे बच्चों आप ये समझे कि आवर्धन का फार्मूला क्या होगा तो आवर्धन का फार्मूला में सबसे पहले परतिबिंड का उंचाई लिखा जाता है तो परतिभींब का उंचाए यहांपे क्या है A-B- ठीक है परतिभींब का उंचाए वहाँ ह जद्स भले बोल रहे थे लेकिन यहांपे नाम हagne A-B- बढ़को वस्तु क्यों चाएब प्यारे बच़ो तो वस्तु क्यों चाएब क्या है AB तो यहां हो जाएगा A P प्यारे बचों, आप यह समझे कि A-B- कहा है तो मुखे अचे निचे है प्यारे बचों, जब मुखे Research के निचे रहता है तो हमें चिन परिपाटी क्या बताता है कि मुखे अच्छ से निचे की दूरिया रिनात मक होती है दूरियां कैसी होती है धनात्मक होती है पोजिटिव होती है प्यारे बच्चों A-B-स अच्छा से देखिए तो A-B-स क्या है तो मुख्य अच्च के नीचे है इसका मतलब प्यारे बच्चों यहां पर लिख दिया जाए माइनस A-B-स बटा वस्तू क्या है तो उपर है मुख्य अच्च के उपर है तो जब भी कोई वस्तू या कोई भी दूरियां मुख्य अच्च से उपर मापी जाती है वो धनात्मक दूरियां होती है तो यहां पर हम लोग A-B का A-B छोड़ देंगे प्यारे बच्चों आप यहां पर यह भी देख सकते हैं कि A-B-स का मतलब यह हुआ किसका उचाई और इसका धुरूर से दूरि कितना है तो B P से लेकर A- तक की दूरि B है तो यहां पर लिख सकते हैं माइनस B और वैसे ही प्यारे बच्चों A-B का मतलब A और B आखिर बार तो बराबर है ना P से लेकर A तक की दूरि बोलो या P से लेकर B तक की दूरि दोलो तो एक ही है ना तो कुल मिला का अगर देखा जाए तो यहां से यहां तक की वस्तू दूरि को हम लोग U से सुचित करते हैं इसलिए प्यार बच्चों आज से हम लोग एक और फार्मूला समझ जाएंगे कि M बराबर फार्मूला क्या होता है माइनस भी बटा U यानि कि M का मतलब क्या आवर्धन तो प्यार बच्चों इसको अच्छे से नोट करनेजेगा फिगर को बनाएगा उसके नीचे क्या क्या है और कैसे कैसे प्रूफ हुआ है माइनस भी बटा में U तो इन चीजों को बि उसमें हमेशा आपको पेंसिल का इस्तेमाल करना है यह सब जो प्लस पॉइंट होती है एक्जाम में अच्छे मार्क्स के लिए ठीक है आप हमेशा एक्जाम में अगर ऐसा स्किच करने के लिए आये या फिर खुद हमें कुछ बनाना पड़े तो आप बिल्कुल पेंसिल ज प्राइग्राम बनना चाहिए तो हम लोग अब समझ गए कि आवर्धन का फार्वुला क्या होता है माइनस भी बटा में यू जहां भी क्या है तो प्रतिबिम्ब दूरी और यू क्या है प्यारे बच्चो वस्तु दूरी यानि कि हम यह भी बोल सकते है प्यारे बच्चो कि प्रतिबिम्ब की दूरी और वस्तु की दूरी के अनुपात को आवर्धन भी कहा जाता है यानि कि प्यारे बच्चो आप समझ यह आवर्धन का दोदो फर्मना एक एचडेस बटा एच और एक माइनस भी बटा में यू जहां पे एचडेस क्या है तो प्रतिबिम्ब की चाहिए भी क्या है तो प्रतिबिम्ब दूरी और यू क्या है तो वस्तु दूरी तो इस तरीके से हम लोग को दो दो फर्मूला है तो फिलहाल नीचे एक और एरो देंगे लिखेंगे प्रतिबिम्ब दूरी के रिनात्मक मान तथा वस्तु दूरी के मान के अनुपात को वस्तु दूरी के मान के अनुपात को आवर्धन कहा जाता है अवर्धन कहा जाता है ठीक है? चलिए अब जरा समझते हैं तो मात वही लिखा गया देखिए परतिबिम्ब दूरी के रिनात मकमान मने की माइनस भी और वस्तु दूरी का मतलब यू कि अनुपात को हम लोग क्या बोलेंगे तो अलदधन को पेरबचों किसे सुजित करते हैं तो A. अच्छा फिर आगे बढ़ते हैं और फिर और चीज़ों को समझते हैं हम लोग क्या होता है सबसे पहले अगर कोई कोश्चन आएगा क्या कोश्चन आएगा एक जामपन में कुछ कोश्चन कर लेते हैं कि सवाल ऐसे आएगा कि एक धरपन है और उस धरपन में जो परतिविम्ब बन रहा है ध्यान से सुनिएगा एक कोई दरपन है अब उसमें जो परतिविम्ब बन रहा है वस्तू से चार गुना बन रहा है तो चार गुना का मतलब क्या प्यार बच्चो चार गुना का मतलब है हुआ कि परतिविम्ब चार गुना है वस्तु अगर एक है तो वो चार है ठीक है अगर वस्तु आठ है तो वो 32 है चार गुना का मतलब यही हुआ तो प्यार बच्चो अगर ऐसा सवाल आएगा तो अक्सर एम का भेलू हो जाता है यानि कि अगर कहीं भी सवाल में यह आए कि परतिविम्ब का उँचाई वस्तु के उँचाई से 8 गुना है 4 गुना है 6 गुना है 3 गुना है तो हो जाता है एम का मान ठीक है और एम का मान कब माइनस में होगा और कब पलस में होगा तो अगर एम का मान उतल दरपन में होगा तो वो माइनस होता है और उतल दर्पन में पलस होता है ठीक है तो याद रखिएगा इस बात को नोट में करके लिखी लिजे कि एम का वैलू कब पलस में होता है जब आउतल दर्पन होगा या फिर बोले तो जिसमें वास्त्रीक पर्तिमिम बने या फिर अउतल दर्पन हो तो M का मान कोची में लिया जाता है प्लस में और M का वैलू कहां माइनस में लिया जाता है जहां पे उतल दर्पन हो प्यारे बच्चों आए योउसर यहां कालपल फर्ती में मनता हो 222 प्लेवां पर केम करले माइनस में लिया जाता है अनppt इसभी अब जब लोग बात कर लेते हैं। एक कोर्षन लिखा जैता हूं में आई का लिखा जाया। तो लखा जाए। में किसी ऑतल दर्पन में किसी ओतल दर्पन में कोई बिम्ग कोई बिम्ग यानि कि वस्तू दर्पन से दर्पन से आठ मिटर की दूरी पर है और इस दर्पन में परतिबीम्ग का साइज वस्तू के साइज से तीन गुना बन रहा हो तो इस वस्तू के लिए और तल दर्पन के सामने परतिबीम्ग दूरी क्या होगी परतिबीम्ग दूरी क्या होगी चले प्यारे बच्चों इस कोशन में सबसे पहले तो दिया है कौन सा दर्पन है प्यारे बच्चों दिया है ओतल दर्पन और ओतल दर्पन तो समझ में आ रहा है कि हमको सबसे पहले दर्पन पहचानना है कौन सा दर्पन दिया ओतल दर्पन अब ओतल दर्पन में सवाल क्या बोल रहा है कि कोई भी व वस्तू दूरी का मतलब यू और वस्तू दूरी हमेशा माइस न पा CAP कि गован दर पन है तो माइनस ती प्यारे बचो, एम का वेलू 3 कैसे आ रहा है, जरा आप समझ जाईए, अगर हमको पता नहीं है कि वस्तू का साइज क्या है, तो आप मान लिजे कि वस्तू का साइज, एच, तो परतिबीम्ब का साइज कितना होगा प्यारे बचो, तो 3 गुरा है, तो 3 एच, और एम का मान नह उचाई, वस्तू के उचाई से कितना भी गुना होगा, वो एम का वेलू हो जाएगा, और एम का वेलू कब लेना है, प्लस कब लेना है माइनस, तो जब अगर अवतल दरपन रहेगा, तब हमको लेना है माइनस, माइनस ले लिया, और हमको सावाल में भी निकालना है, था रावर्धन्सूत्र कहते है यहां मैंनस स्य और भीविक का टो मान निकालना है तो मैंनस भी छोड़ दिजे और यू कमान कितना प्यारे बच्चों, यू कमान माइनस 8, तो माइनस 8 सेंटीमेटर रख देजे, और यहां उपर भी माइनस और उपर भी माइनस रहता है, तो cancel out हो जाएगा माइनस माइनस, अब भी कमान निकालना है, तो तिर्षा तिर्षी गुना कर देंगे, तो माइनस 3 गुना में 8 बराबर भी, इसलिए भी बराबर माइनस 24 सेंटीमेटर, यानि कि प्यारे बचों, ये भी का भेलू माइनस में, यानि कि परतिवीम तो अल्रेडी माइनस 24 होता है, माइनस में होता है, तो यहां लिखेंगे कि परतिवीम दरपन से, परतिवीम दरपन से 24 सेंट की दूरी पर बनेगा तो इस तरीके से हम लोग आवर्धन सुत्र का इस्तेमाल करके और फिर कुछ नुमार का उस प्रॉब्लेम को हल कर सकते हैं तो फिर से वही हम लोग प्रश्ण पर आ गये हैं तो प्रश्ण लिखिएगा प्रश्ण नंबर पहला क्या पहला प्रश्ण बोल रहे हैं जिन लोगों के पास या जिन बच्चों के पास किताब नहीं होगा तो उनके लिए हम कोश्ण बोल देते हैं और जिनके पास किताब की वेवस्था है आप किताब खोल लिजे और फिर मि फोकस दूरी ग्याद किजिए जिसकी वक्रता त्रिजिया जिसकी वक्रता त्रिजिया 32 सेंटी मिटर है पहरा पिछो यह बहुत सिंपल सवाल है बोल रहा है कि उस उत्तल दर्पन में फोकस दूरी निकालना है तो फोकस दूरी का मान निकालना है मने कि ग्याद करना है कब जब हमें वक्रता त्रिजिया कामान दिया है प्यारे बच्चों वक्रता त्रिजिया को आर से सुचित करते हैं और आर कामान कितना दिया है 32 cm उपर लिख लिजिए कि हमें किसमें दिया हुआ है तो ये दिया हुआ है उतल दर्पन में पोतल दरप्र में हम लोग और कमान प्लस लिखते हैं तो यहां हो गया आर का भेलो 32 प्लस में तो एक कमान प्यारबच्tor पुझा जा रहे हैं तो एक सुत्र आपको बताया हूंगे हम लोग की आर बड़ाबर क्या होता है प्यारबच्छो, 2F होता है यानि कि वक्रता त्रिज्या जो होता है फोकस दूरी का दो गुना होता है तो प्यारे बच्चों यहां R का मान केतना है पलस 32 तो 32 रख दिजिए बराबर 2F और फोकस का मान बताना है तो प्यारे बच्चों दो इधर गुना में है तो भागा में चल जाएगा, इसलिए F बराबर कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, 32 बटा में 2, यानि कि 16 cm हमें आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का, तो चलिए अब अगले कोश्चन के तरह पढ़ते हैं, कोश्चन नमबर 2, यानि कि यह जो अभी हम लोग प्रश्न लिख वारे प्यारे बच्चों, यह किताब के बिच का प्रश्न है, चलिए अगले प्रश्न क्यों राते हैं, दूसरा प्रश्न लिखेंगे, कोई अवतल दर्पन के सामने, 10 सेंटीमिटर की दूरी पर, 10 सेंटीमिटर की दूरी पर, रखे किसी बिम्ब का, किसी बिम्ब का, तीन गुना आवर्धित, तीन गुना आवर्धित, वास्त्विक पर्तिविम्ब बनता है, तीन गुना आवर्धित, वास्त्विक पर्तिविम्ब बनता है, तो परतिविम दर्पन से कितनी दूरी पर है परतिविम दर्पन से कितनी दूरी पर है प्यारे बच्चों ये प्रश्न नंबर दू है अब दूसरा प्रश्न में क्या बोल रहा है जरा समझेगा दूसरा प्रश्म में बोल रहा है कि एक प्यारे बच्चो आउतल दर्पन है तो यहां पे आप लिखेगा अच्छे से दिया है क्या भाई तो आउतल दर्पन में जो भी चीज दिया है वो किस दर्पन में दिया है आउतल दर्पन में अब आउतल दर्पन में प्यारे बच्च कहा है तो क्योंकि हमेशा वस्तु दुरित को क्या लेते हैं फिर बोल रहा है कि जो परतिभि मंद रहा है व्यस्तु से कितना गुना होता है एम कमान apologies तो यह ḩ cow hear you तीन विवना तो ह êtes जाएगा लेकिन कुह द्रपन ने पैरवच्चौ और तो यहां हो जाएगा माईनस तिह अब हमको भी का मान निकालना है पैरे तो चुकि U का value दिया हुआ है M का value दिया है तो B यानि कि परतिवींग कितना दूरी पर बनेगा तो आप आवर्धन सुत्र से इसका मान निकाल के और हमें answer सही answer क्या होगा इसको आपको ग्रूप में post करना है सही answer क्या होगा उसको फिर हम देखेंगे और फिर समझेंगे कि कितने लोगों का सही हो रहा है इसका right answer क्या है तो प्यारे बिचों जो हम लोग बीच के प्रश्न कर रहे थे वो यहीं तक के सवाल था अब अगले क्लास में हम लोग इसके बाद के topics को पढ़ेंगे तो आज के क्लास को यहीं तक कश्टोप करते हैं धन्यवाद